जय श्री कृष्णा दोस्तों, आर्यव्रत की कहानियों में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपको बताने जा रही हूँ शुक्रवार की व्रत कथा। चलिए शुरू करते हैं। एक भावनगर था, वहाँ एक राजा था, उसके पुत्र नहीं था। तब रानी ने दाई को बुलाकर कहा, मुझे नाल सहित एक बच्चा चुपचाप लाकर देना, बदले में मैं तुमको बहुत सारा धन दूंगी। दाई ने यह बात मंजूर की और मौका देखने लगी। उसी गांव में एक गरीब ब्राह्मण की स्त्री गर्भवती थी। दाई उसके घर गई और उसको बोली कि तुम गरीब हो, झचकी के समय तुम्हारे पेट में दर्द होगा तब मुझे बुलाना, मैं तुम्हारी झचकी मुफ्त में करूंगी। उसने हाँ कहा। बाद में दाई रानी के पास गई और कहा, अपने गांव में एक ब्राह्मण की स्त्री गर्भवती है और उसको अभी दूसरा महीना लगा है, सब लक्षण पुत्र होने के लगते हैं। अब अपने घर में उस स्त्री के घर तक किसी को पता न चले ऐसी गुप्त सुरंग बनवाइए और उस आपको गर्भ रह गया ऐसा अफवाहें फैलाए, तब मैं आपको नाल सहित बच्चा लाकर दूंगी। रानी को यह सुनकर बहुत खुशी हुई। जैसे जैसे ब्राह्मण स्त्री का घर बढ़ता गया वैसे वैसे रानी ने अफवाह फैलाना शुरू किया और पेट बड़ा दिखने के लिए पट्टे पेट पर बांधने लगी। इधर सुरंग तैयार की, महीना पूरा होते ही झचकी की तैयारी की। उधर ब्राह्मणी का पेट दुखने लगा। उसने दाई को बुलाया। तब दाई ने कहा, तुम चलो मैं आती हूँ। और उसने रानी को तुरंत पेट दुखने का ढोंग करने को कहा। बाद में वह ब्राह्मण के घर गई और कहने लगी, बाई तुम्हारी पहली झचकी है, इसलिए तुम आंखों पर पट्टी बांध लो तो तुम्हें डर नहीं लगेगा, नहीं बांधेगी तो तुम्हें डर लगेगा। ऐसा कहकर उसकी आंखों पर पट्टी बांध दी, उसको पुत्र हुआ। दाई ने एक दासी के द्वारा सुरंग के रास्ते में रानी के पास वह पुत्र भेज दिया और एक मांस का लोथड़ा लेकर उसको कपड़े में बांधकर ब्राह्मणी के सामने रख दिया और कहा, तुम्हें यही हुआ है। ब्राह्मणी मस्तक पर हाथ रखकर बहुत दुखी हुई। दाई रजवाड़े में चली गई। इधर रानी को लड़का हुआ, ऐसी खबर फैल गई। इधर ब्राह्मणी ने नियम पकड़ा कि श्रावण मास में हर शुक्रवार को जीवती की पूजा करूंगी और नमस्कार करके कहने लगी, जय जीवती माँ, जहाँ मेरा बच्चा हो वहाँ वह खुशी से रहे। ऐसा कहकर उसने चावल उड़ाए। वे चावल इस बच्चे के सिर पर पड़े। हरी साड़ी पहनना, हरी चूड़ियां पहनना, करेले के मंडप के नीचे से जाना उसने बंद कर दिया। धुले हुए चावल के पानी पर से उलंगना बंद कर दिया। इस प्रकार वह रहने लगी। इधर राजपुत्र बड़ा हुआ। एक दिन वह घूमने निकला। उस दिन यह स्त्री अपने आंगन में बैठी थी। तब राजपुत्र की नजर इस पर पड़ी। वह इस पर मोहित हुआ और रात में उसने मिलने का निश्चय किया। रात में उसके घर आया। दरवाजे पर गाय बछड़ा बैठे हुए थे। चलते चलते राजपुत्र का पैर बछड़े की पूंछ पर पड़ गया। बछड़ा चिल्लाया। वह अपनी माँ गाय से कहने लगा, कौन पापी ने मेरी पूंछ पर पांव रखा? तब गाय कहने लगी, जो आदमी माँ से मिलने को जाने के लिए डरता नहीं, वह तुम्हारी पूंछ पर पैर रखने को क्यों डरेगा? यह सुनकर राजपुत्र वापस लौट आया और उसने माँ से काशी यात्रा पर जाने की अनुमति ली। काशी यात्रा पर निकला। जाते जाते एक ब्राह्मण के यहाँ रुका। उस ब्राह्मण के बच्चे होते थे और पांचवें दिन मर जाते थे। राजा आया, उस दिन चमत्कार हुआ। पांचवा दिन था, राजा दरवाजे पर सोया था। छठवीं रात आई और कहने लगी, कौन रे मरा रास्ते में पसरा पड़ा है? तब जीवती कहती है, यह मेरी मन्नत का बच्चा जीवित है, मैं इसे उलांघने नहीं दूंगी। लड़का आज जाने वाला है, इसलिए उस लड़के के माता पिता चिंता में बैठे थे। राजपुत्र ने उनकी बातें सुनी। इतने में उत्तर रात होने पर छठवीं और जीवती अपने रास्ते से चली गई। दिल निकलने पर ब्राह्मण ने राजा के पैर पकड़े और कहा, आपकी वजह से मेरा लड़का जीवित हुआ, आज के दिन हमारे यहाँ विश्राम कीजिए, ऐसी उनसे विनती की। राजा ने बात मान ली। उसी रात में भी उसी प्रकार हुआ। दूसरे दिन राजा चला गया। इधर इसका लड़का बड़ा होता गया। आगे काशी में जाकर यात्रा की। गया श्राद्ध के समय आया। पिंड देते समय उसे लेने के लिए दो हाथ ऊपर आए। ऐसा होने का कारण उसने ब्राह्मण को पूछा। वह कहने लगा, तुम घर जाकर गांव के सारे स्त्री पुरुष को भोजन के लिए बुलाओ, बाद में कारण समझ में आएगा। घर आकर उसने भोजन करवाया। उस दिन शुक्रवार था। उसने गांव में सबको चेतावनी दी थी कि घर में कोई भी चूल्हा नहीं जलाएगा, सबको भोजन करने के लिए आना है। ब्राह्मणी को बड़ी चिंता हुई। उसने राजा को खबर भेजी, मुझे जीवती का व्रत है, मेरे नियम बहुत है, यदि वे पालन करोगे तो मैं भोजन के लिए आऊंगी। राजा ने कबूल किया। जहाँ चावल धोकर पानी फेंका था उस जगह को साफ करके उसके ऊपर से वह गई। हरी चूड़ियां पहनी नहीं, करेले के मंडप के नीचे से गई नहीं। वह हर समय जहाँ मेरा बच्चा होगा वहाँ खुशी से रहे, ऐसा कहती थी। फिर थालियां परोसी। बहुत भीड़ हुई। राजा घी परोसने के लिए आया। परोसते परोसते जिस पंगत में वह बैठी थी वहां आया, घी परोसने लगा। ईश्वरी चमत्कार हुआ। ब्राह्मणी का प्रेम इतना बढ़ गया कि उसके स्तन से दूध बहने लगा। वह इससे मुंह में उड़ा। राजा हाथ के घी पात्र रखकर रूठ कर सो गया। कुछ करने से भी नहीं उठता था। तब माँ आई, उसे समझाने लगी। वह बोला, ऐसा होने का कारण क्या है? तब माँ ने बताया कि वही तुम्हारी सच्ची माँ है, मैं तो मानी हुई माँ हूँ। बाद में हकीकत बताई। बाद में भोजन का कार्यक्रम खत्म हुआ। फिर उसने अपनी असली माता पिता को रजवाड़े के महल बनवा कर दिया और अपना राज्य करने लगा। जिस प्रकार उस पर जीवती माँ प्रसन्न हुई, उसी प्रकार हम सब पर होवे। अगर आपको मेरी यह कहानी पसंद आई तो इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।